तो नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है इस नए वीडियो में। हम बात कर रहे हैं शनि का जो गोचर हो रहा है मकर राशि में, और क्योंकि आपका तो मकर लगन ही बन रहा है इसलिए आपके लिए ये गोचर बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है और आपको दोनों ही प्रकार के यहाँ रिजल्ट मिल रहे हैं। और साथ में यहाँ पर जो तीन ग्रह हैं उनका प्रभाव है। इसके अलावा अगर आप देखिए अपनी कुंडली में कोई भी ग्रह अगर धनिष्ठा नक्षत्र में बैठा है तो उसका प्रभाव भी आपके लिए रहेगा। तो जो तीन ग्रह हैं शनि के अलावा दो जो ग्रह हैं, एक गुरु है और दूसरे मंगल। तो यहाँ पर शनि आपके लगन में हैं, 12 जुलाई से आ जाएंगे और 12 जुलाई से लेकर फिर वो 23 अक्टूबर तक लगभग वक्री स्थिति में रहेंगे, उसके बाद मार्गी रहेंगे। तो इनकी गति जो है वो दो प्रकार की हो गई, इस वजह से आपको दोनों प्रकार के परिणाम मिलेंगे। इसके अलावा आपका शनि भले ही वक्री हो भले ही मार्गी हो कुंडली में, तो आपको जो परिणाम है वो जरूर मिलेंगे। तो यहाँ पर आपको खराब परिणाम नहीं मिलेंगे, अच्छे परिणाम मिलेंगे, बट थोड़े से यहाँ पर आपको कॉन्शियस रहना है, थोड़ा अलर्ट रहना कि कब कौन सा रिजल्ट आपको मिलेगा और किस प्रकार से आपको ज़्यादा मेहनत करते हुए या अपना ज़्यादा एफर्ट लगाते हुए आपको उस रिजल्ट को एक अच्छे रिजल्ट में कन्वर्ट करना है, अपने लिए आपको यूज करना है। तो सबसे पहले तो देखिए आप ये चेक कर लीजिए कि आपका धनिष्ठा नक्षत्र में कहीं चंद्रमा तो ना हो, या फिर इस शनि से अगर चंद्रमा भी प्रभावित हो रहे हैं, चंद्रमा पर दृष्टि पड़े, क्योंकि यहाँ चंद्रमा की राशि पर तो दृष्टि जरूर पड़ रही है। ऐसे में अगर आपका चंद्रमा कहीं भी शनि की दृष्टि के द्वारा आपकी कुंडली में प्रभावित है या फिर इस गोचर में वो प्रभावित होगा, तो आपके ओवरऑल जो माइंड है उस पर इसका असर पड़ेगा, आपकी डिसीजन मेकिंग पावर, आपके सोचने के तरीके, इन सब पर असर पड़ेगा। अब शनि यहाँ पर रिजल्ट कैसे देगा, देखिए यहाँ थोड़ा सा अलग प्रकार से रिजल्ट देने वाले हैं शनि। तो अलग प्रकार से क्या, वैसे तो नॉर्मल ही रिजल्ट मिलेंगे, बट यहाँ पर आपको थोड़ा बैक जाना पड़ेगा क्योंकि शनि वक्री स्थिति में है। ऐसे में आपको पीछे जाना पड़ेगा और आपको देखना पड़ेगा जून जुलाई के आसपास का 2020 का टाइम और उससे लेके अब तक का टाइम जब जब शनि मकर में रहे हैं। तो यहाँ पर शनि जब भी मकर में रहे हैं, आप ये देखें कि आपका कौन सा ऐसा प्लान था जो आपने उस पर आगे काम नहीं किया, आपने प्लानिंग करके छोड़ दिया, या हो सकता है आपने कोई ऐसे ही प्लान भी किया होगा और आपने काम भी किया होगा, बट कोई ऐसी दिक्कत आ गई बीच में तो आपने अपना काम छोड़ दिया। इसके अलावा हेल्थ इश्यूज, क्योंकि लगन में गोचर है इसलिए हेल्थ इश्यूज, और आप अपनी पर्सनैलिटी या अपने खुद से जुड़ा हुआ कोई भी ऐसा डिसीजन जो आपने लिया था लेकिन उस पर आगे काम नहीं किया, तो उन कामों पर आप पहले वापस जाइए, पीछे जाइए, थोड़ा बैक जाइए। और 23 अक्टूबर तक आपके पास समय है, आप अपना कोई भी प्रोजेक्ट जो पूरा नहीं किए थे उसको पूरा कीजिए पहले, उसके बाद आप आगे बढ़िए।
तो जब जब यहाँ पर वक्री स्थिति में शनि रहेंगे तब वो आपको थोड़ा पीछे धकेलेंगे। और यहाँ पर मैं आपको थोड़ा सा स्पष्ट कर देता हूँ इनके जो गोचर के लिए। तो 12 जुलाई से 23 अक्टूबर 2022 तक मकर में वक्री रहेंगे और 23 अक्टूबर से 17 जनवरी 2023 तक मकर में मार्गी रहेंगे। यानी हम ये कह सकते हैं 23 अक्टूबर के बाद ये मार्गी स्थिति में ही रहेंगे और फिर बाद में ये 17 जनवरी 2023 की ये वो डेट है जब वो कुंभ में प्रवेश कर जाएंगे। तो ये दो पॉइंट हमारे इस गोचर में महत्वपूर्ण निकल के आ रहे हैं और इसी के बारे में जो पूरी चर्चा है वो है। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले तो देखना है अपनी हेल्थ का ध्यान बहुत ज़्यादा रखना जब तक शनि वक्री स्थिति में है, और आपको आलस्य नहीं करना बिल्कुल भी किसी भी काम में, हार्डवर्क करना आपको और मेहनत करनी है। भले ही आपका चंद्रमा अगर प्रभावित हो रहा हो तो भी आपको ये नहीं सोचना कि आप कोई प्लान करेंगे तो वो आपका काम होगा नहीं होगा। और देखिए रिजल्ट हमेशा शनि स्लो ही देते हैं, बट इस बार जैसे ही ये मार्गी हो जाएंगे तो आपको काफी तेजी से रिजल्ट मिलेंगे। तो ऐसे में अपने पेंडिंग काम पूरे कर लीजिए, वरना फिर बाद में जब शनि आगे बढ़ जाएंगे तो आपके वो काम हो सकता है पेंडिंग ही रह जाए। तो यहाँ पर सबसे पहले इनकी जो दृष्टि पड़ेगी वो आपकी पड़ेगी तीसरे घर पे, और तीसरे घर में गुरु गोचर कर रहे हैं तो गुरु का इसलिए आपको इम्पोर्टेंट हो जाता है। अब अगर आपको शनि की महादशा या अंतर्दशा चल रही हो तो आपके लिए ये रिजल्ट बहुत ज़्यादा महत्व रखेंगे और आपको बहुत ज़्यादा रिजल्ट मिलेंगे, यानी ज़्यादा मात्रा में रिजल्ट मिलेंगे। अगर गुरु की महादशा या अंतर्दशा चल रही हो तो गुरु का भी प्रभाव बहुत ज़्यादा रहेगा, और क्योंकि धनिष्ठा नक्षत्र है तो मंगल का नक्षत्र है, भले ही वो शनि की राशि में आता है लेकिन आपके ऊपर मंगल का प्रभाव भी रहेगा। तो जिनको मंगल की महादशा या अंतर्दशा वगैरह भी चल रही है और, और मंगल की प्लेसमेंट आपको देखनी होगी कि आपकी कुंडली में मंगल किस स्थिति में बैठे हुए हैं, तो उस हिसाब से आपको रिजल्ट डिसाइड होगा। अब यहाँ तीसरे घर को जब ये देख रहे हैं तो आपका कोई शॉर्ट टूर हो सकता है, और ये टूर आपके ज़्यादातर इनके मार्गी होने के बाद ज़्यादा हो सकते हैं। आपको हार्ड वर्क करना पड़ सकता है अभी भी, अपना कोई काम आपका हो सकता है थर्ड हाउस से रिलेटेड, मान लीजिए आप कोई भी क्रिएटिव वर्क कर रहे हो तो उसमें बहुत ज़्यादा फायदा होगा शनि के मार्गी होने के बाद। बट आपने कोई ऐसा काम कम्युनिकेशन से रिलेटेड हो या फिर कोई ट्रैवल से रिलेटेड हो, कोई भी ऐसा हो तो उस पर आपको अभी फोकस करना चाहिए। इसके अलावा आपके जो पड़ोसी हैं, आपके जो भाई बहन हैं, उनसे आपके रिलेशंस प्रभावित होंगे, तो यहाँ पर आपको किसी भी प्रकार की वैसे कोई डैमेज नहीं होगा। शनि की जो सातवीं दृष्टि पड़ रही है वो पड़ रही है आपके सेवंथ हाउस पे। तो सेवंथ हाउस पे अब जिनकी शादी नहीं हुई थी शनि के पहले वाले गोचर में, यानी मकर वाले में जब ये प्रवेश किए थे पहले 2020 से लेके अब तक, तो अब आपकी शादी भी डिसाइड हो सकती है और ओवरऑल आपकी शादी हो भी सकती है, क्योंकि यहाँ पर जो दृष्टि पड़ रही है गुरु भी गोचर से देख रहे हैं सेवंथ हाउस को, और शनि वापस आए यानी वापस आएंगे तो निश्चित ही आपको यहाँ पर विवाह सुख मिल सकता है। आपके विवाह में अगर किसी प्रकार का डिले चल रहा है तो अब वो परेशानी आपकी दूर होगी। इसके अलावा अगर आपका वैवाहिक जीवन पहले से ही चल रहा है तो आपको किसी प्रकार की दिक्कत आ रही है पार्टनर के साथ, तो वो भी दिक्कत आपकी दूर हो जानी चाहिए। इसके अलावा हम ये अपेक्षा करते हैं, आपने कोई पहले बिजनेस स्टार्ट किया होगा या कुछ अपना काम स्टार्ट किया होगा कुछ भी, तो वो अब अच्छा चल सकता है शनि के इस गोचर के बाद। इसके अलावा आप कहीं पार्टनरशिप करना चाहते थे, आपने पार्टनरशिप को अवॉइड किया, बट आपके पास अब पार्टनरशिप का कोई ना कोई ऑफर आ सकता है, तो ये आपको ध्यान यहाँ जरूर रखना है। इसके साथ ही जो लोग राजनीति वगैरह से जुड़े हैं, क्योंकि यहाँ पर शनि लगन में है तो आपकी पर्सनैलिटी का भी मामला है, आपकी ओवरऑल फैमिली में रेस्पेक्ट, आपकी समाज में, आपकी जिस भी स्थान पे आप रहते हो उसमें आपकी लोकल कितने लोग आपको जानते हैं, तो लोगों का समर्थन काफ़ी ज़्यादा आप लोगों को मिल जाएगा जो भी मकर लगन वाले हैं उनको। तो अगर आप राजनीति में कहीं ट्राई करोगे, पॉलिटिक्स में जाना चाहोगे, तो हो सकता है आपको अच्छा मौका इस समय मिल जाए। अब शनि की जो अगली दृष्टि पड़ रही है वो टेंथ हाउस पे पड़ रही है, तो ऐसे में आपको जॉब से रिलेटेड महत्वपूर्ण चेंजेस आ सकते हैं। आपने हो सकता है कि पहले कोई जॉब के लिए ट्राई किया होगा, बट आपको उस टाइम वो जॉब नहीं मिला या कुछ ऐसी प्रक्रिया रही कि आपका ठीक से कोई काम नहीं बना उस टाइम, और वो प्रक्रिया अभी तक चल रही है, मान लीजिए पूरी नहीं हुई, तो अब हो सकता है कि वो प्रक्रिया आगे बढ़ेगी, आपको वो जॉब मिल जाएगा। इसके अलावा आपको जो भी जैसे फ्रेशर लोग हैं उनको नए जॉब के लिए ट्राई करना है तो वो आपके लिए सबसे ज़्यादा अच्छा रहेगा तेईस अक्टूबर के बाद। तेईस अक्टूबर के बाद आप नए जॉब के लिए अप्लाई कीजिए, नए जॉब के लिए कहीं ना कहीं फ्रेश जॉब के लिए ट्राई कीजिए, तो बहुत ही अच्छा रहेगा। इसके अलावा आपने कहीं पहले अप्लाई किया और आपका मान लीजिए सिलेक्शन नहीं हुआ किसी वजह से, तो वो भी अब हो सकता है जब तक शनि वक्री हैं। इसके अलावा बहुत से लोग ऐसे भी होंगे जिनकी लाइफ में बहुत बड़े-बड़े चेंजेस आएंगे आप लोगों की लाइफ में प्रोफेशन को लेके, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है आप लोगों को। और यहाँ पर हो सकता है कि आपको जिम्मेदारी वाला काम मिले और उस काम को आप काफ़ी अच्छे से करेंगे। तो शनि का ये गोचर है, अपनी हेल्थ का आपको ध्यान रखना होगा। अब एक और पॉइंट है यहाँ पर कि शनि आपके सेकंड हाउस के भी स्वामी है। अब सेकंड हाउस के स्वामी होने की वजह से जो भी काम आप करेंगे उनमें आपको धन लाभ अवश्य होगा। और क्योंकि शनि का जो अगला गोचर है वो आपके सेकंड हाउस में ही है, तो ये गोचर इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि शनि का जो हम कहते हैं कि यहाँ पर साढ़े साती के जो साल होते हैं, तो साढ़े साती का ये जो प्रभाव है वो आपको धनु से शुरू हुआ था अढ़ाई साल, उसके बाद ये वाले अढ़ाई साल और अब आगे लास्ट चरण जो इनका रहेगा अढ़ाई साल वाला, तो ये आपके लिए बहुत ही ज्यादा अच्छा रहेगा कुंभ वाला। तो अब शनि की क्योंकि आगे मार्गी गति होगी इनकी बाद में, तो आपको धन से रिलेटेड बहुत ही अच्छा सुख मिल सकता है। और शनि ये जो अभी गोचर में अभी मकर में रहेंगे, ये भी आपको काफ़ी अच्छे रिजल्ट दे सकते हैं धन के संबंध में। तो आपको ये जरूर ध्यान रखना है शनि के इस गोचर में। अब अगर आप शनि से संबंधित कोई रेमेडी करना चाहते हो, क्योंकि आपके ऊपर बहुत जल्दी असर होगा शनि की रेमेडी का, और आपकी कोई भी इच्छा है तो आप शनि मंदिर में जाएं और शनि मंदिर में प्रत्येक शनिवार आपको जाना है और वहाँ पर आप तेल का दीपक जलाएं और उसमें एक रुपए का सिक्का आप रख सकते हैं प्रत्येक शनिवार को। और आपकी कोई भी जो इच्छा है, आपका कोई भी काम है, उससे संबंधित आपकी कोई भी मनोकामना है, वो आप शनि से हाथ जोड़कर मांग सकते हैं और उसके बाद आप देखेंगे कि आपका वो काम जरूर पूरा होगा। और आप जब वापस लौटें दिया जला के, तो आप पीछे मुड़कर बिल्कुल भी ना देखें जब तक अपने घर में प्रवेश ना कर जाएं तब तक। तो ये रेमेडी आपके लिए बहुत ज़्यादा इफेक्टिव हो सकती है। बाकी अगर आप गुरु की भी अगर रेमेडी करना चाहें तो गुरुवार को व्रत रख सकते हैं और मंगल की अगर करना चाहें तो हनुमान चालीसा के पाठ कर सकते हैं या बजरंग बाण भी कर सकते हो। तो ये है। इसके अलावा शनि की अगर और कोई रेमेडी करना चाहते हो तो वैसे तो ज़रूरत नहीं है, वो एक रेमेडी ही काफ़ी अगर आप रेगुलर करोगे तो। बट अगर आप मान लीजिए मंत्र जप वगैरह करना चाहते हो तो ओम संग शनैश्चराय नमः का जप रेगुलर कर सकते हो जब तक शनि कुंभ में ना चले जाएं। और जो कुंभ का आगे वाला गोचर होगा वो आपके लिए धन संबंधी मामलों में बहुत ही महत्वपूर्ण गोचर होगा। तो इस गोचर के दौरान आपको सारे पेंडिंग काम पूरे करने हैं, ये आपको ध्यान में जरूर रखना होगा। और साथ ही क्योंकि शनि लगन में है तो जब तक ये वक्री है तब तक आपको अपनी सेहत से जुड़े हुए जो सावधानियां हैं वो जरूर रखनी है। तो फिलहाल इस वीडियो को देखने के लिए आप लोगों को धन्यवाद।